हेरी डिटी, सुनने में बड़ा कॉंप्लिकेटिट सा वर्ड है, बट इसका सिंपल सा मतलब है पेरेंट के करेक्टरस्टिक्स बच्चों में जाना बट ऐसा होता कैसे है? मतलब इनसान के बच्चे इनसान जैसे ही क्यों देखते हैं? इनफाट बच्चों में दोनों पेरेंट्स के कॉमन करेक्टरस्टिक्स होते हैं, बट हाउ इस पॉसिबल ये कैसे डिसाइड होता है कि मेरी हाइट अपने ममी जैसी होगी या अपने पापा जैसी एन मेरी आइस का कदर ममी जैसा होगा या पापा जैसा? इस वीडियो में हम सारी questions के answer discuss करेंगे हाँ बया कुछ gene DNA वगरा से related होता है ये सब हाँ हाँ मैंने भी ये ही सुना है yes you are right बट ऐसे बीच में से शुरू करने में मजा नहीं आता हम वहाँ से शुरुआत करेंगे जहां से ये सब शुरू हुआ था and मैं चाहता हो कि आप gene DNA इन सब को भूल जाओ and just this story को enjoy करो इस कानी की शुरुआत होती है 1822 में यानि की आज से 200 साल पहले जब यूरोप की एक कंट्री में एक फार्मर फैमिली में जॉन ग्रेगर मेंडल ने जनम लिया उनकी फैमिली बहुत गरीड थी and लंबे टाइम से फार्मिंग कर रहे थी but Mendel was a very intelligent guy money problems होने के बावजूद भी he managed to go to top universities to learn subjects like maths and botany उसके बाद वो एक चर्च में priest बन गए उस ताइम पे चर्च वर not just about praying and religion but they were very much involved in teaching science and doing scientific research तो ग्रेगर मेंडल ने अपने ही चर्च में present scientific research के लिए बने gardens में pea plant को grow करना start किया मेंडल pea plant में heredity कैसे होती है इसके बारे में research कर रहे थे उस ताइम पर लोगों का मानना था कि बच्चों में दोनों parent के characters mix हो जाते हैं जैसे अगर एक black rabbit and white rabbit बच्चा पैदा करें तो उनका बच्चक grey होगा बट जब मेंडल ने pea plant पे research करना शुरू किया तो उनने इसके contradictory result मिले जैसे जब उन्होंने green color seeds वाले pea plant को एक yellow color seed वाले pea plant के साथ breed किया तो जो नए plant बने all of them were of yellow color बट अगर character की mixing हो रही होती तो नए plant के seeds का color green and yellow के बीच का होना चाहिए था इस result fascinated him उसके बाद उन्होंने अलग-अलग traits वाले pea plant को आपस में breed करना शुरू किया the traits that he selected were plant height, seed color, color of flower and so on उन्होंने इन्ही traits के combination वाले हजारो pea plant को breed किया and he started observing patterns in them जैसे जब वो एक yellow seeded pea plant को green seeded pea plant के साथ breed करते तो all of the new plants were yellow बट जब उन्होंने इन yellow plants को आपस में breed किया तो 1 by 4th of the new plants formed were green इसका मतलब पहले cross में सभी plants seeds yellow होने के बावजूद भी green color वाला trait loss नहीं हुआ था क्योंकि second cross के बाद green color seed वाले pea plant बने थे इसका मतलब पहले cross के बाद वाली generation में ये trait hidden था बट second cross के बाद ये फिर से express हो गया जैसे जब उन्होंने tall pea plants को small pea plants के साथ breed करवाया तो 1st generation में यानि F1 generation में सारे tall plants मिले जब इस F1 generation को self pollinate करवाया तो F2 generation में यानि second generation में 1 by 4th small height वाले pea plants मिले तो उन्होंने इन सारे patterns को observe करकी ये conclusion निकाला कि there must be something, some factor that is getting transferred from parents to offspring by sex cells which is carrying the parent traits to the next generation and there must be two copies of this factor in each parent उन्होंने बताया कि दो copies में से दोनों parent एक एक copy अपने बच्चे को देते हैं अब इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों में हर trait के लिए दो copies होती हैं, दोनों parent में से एक एक जैसे जब हमने yellow seeded bee plant को green seeded वाले pea plant के साथ cross किया, तो first generation यानि F1 progeny के पास yellow and green दोनों trait के लिए एक एक factor present थे बट इसके बावजूद भी सभी plants yellow color के थे तो इससे उन्होंने conclude कि प्लांट में हर एक trait की दो copies होने के बावजूद, first generation में सिरफ एक ही trait express होता है, और जो trait express होता है उन्होंने उसे dominant trait कहा जो express नहीं होता, उसे recessive trait बोला चलो, इसी थोरिय को हम F2 generation यानि second generation पे apply करके देखते हैं मैं जब 2 F1 generation वाले P plant को self pollinate करवाता हूँ तो ये 4 different combination बन सकते हैं क्योंकि sexual reproduction में parents दोनों copies में से randomly कोई A copy अपने बच्चे को देते हैं अब इन 4 different combination पर धान दो इन में से एक plant के पास दोनों yellow color वाली copies हैं तो ये definitely yellow होगा दो plants के पास एक yellow और एक green trait की copy है और हम जानते हैं कि yellow color is dominant तो these two plants will be yellow बट एक plant के पास दोनों ही green color वाले trait की copy हैं तो ये definitely green होगा मतलब second generation में one by fourth of the plants are with green seeds and this is exactly what Mendel theory predicted क्यों गया कुछ दिमाग में हाँ बेटा गया तो कुछ कुछ जी बहिया ग्रेगर Mendel was a very passionate man उन्होंने अपनी lifetime में हजारो प्ली plants को breed करके उनके बीच के pattern note की है and जो भी मैंने आपको information अब तक दी है उसके अलाबा उन्होंने एक और भी conclusion निकाला उन्होंने notice किया कि अगर मैं एक tall plant with yellow seeds को एक short plant with green seeds के साथ cross करूँ तो all the possible combination form in second generation इसका मतलब ये हुआ कि parents से बच्चों तक हर एक factor independently inherit होता है and he called this independent assortment बच्चों Gregor Mendel की सारी theories आज के time पे apply नहीं होती but आपको उनकी details जानने की जुरुवत नहीं है you just enjoy the beauty of this topic okay भाईया Mendel की findings बहुत fascinating थी but it's really sad कि उनकी death तक भी किसी ने उन पर ध्यान ही नहीं दिया and he did not get any recognition but जैसे जैसे हमारे microscope better होए and हमने cell के अंदर जाकना शुरू किया हमने realize कि Mendel सही कह रहे थे Mendel की most of the laws are true scientists found out that cell के nucleus के अंदर chromosome present होते है ये chromosome उसी तरह behave करते हैं इस तरह से Mendel के factors behave करते थे there are two copies of each chromosome and only one of them transferred from parent to offspring उनकी dominant recessive वाली theory भी काफी हद तक सही थी तो in a way Mendel predicted the presence of chromosomes even without looking inside the cell fascinating right? मेरी आखो में तो आसू आ गए हाँ भाईया बहुत emotional story थी चलो मैं आपको इसी से related एक बहुत अच्छी real life application बताता हूँ humans के अंदर 23 pair of chromosomes present होते है और इन में से एक pair 6 chromosomes का होता है there are two different sex chromosomes X chromosome and Y chromosome अगर एक बच्चे में दोनों X chromosome होंगे तो वो female बनेगी and अगर एक X and एक Y chromosome होगा तो वो male बनेगा तो अब मान लो कि ये एक adult male and female है now we have already studied कि एक pair of chromosome में से सिरफ एक chromosome ही randomly parent से बच्चे तक जाता है तो इसका मतलब male से या तो बच्चे में X chromosome जा सकता है या फिर Y chromosome बट क्योंकि female के पास दोनों X chromosome है इसलिए female से सिरफ X chromosome ही बच्चे तक जा सकता है तो अगर female के X के साथ male का Y आया तो male बच्चा पैदा होगा and अगर male का X आया तो female baby will be born बच्चे का sex entirely males पर depend करता है बट आज भी अगर कोई बच्ची पैदा होती है तो उसका इंजाम females पर लगाया जाता है कितनी अजीब बात है नहीं society needs to change and अगर आप लोग ये change नहीं लाएंगे तो कौन लाएगा चलिए इसी के साथ हमारे ही chapter heritage खतम होता है ये वीडियो अपने friends के साथ भी जुरूर शेयर करना कई रिले ही बेजते रहो बस and हाँ subscribe करना मत बूलना